देश में लगातार बारिश हो रही है और इसका सीधा असर कमजोर इमारतों पर देखने को मिल रहा है पिछले दो महीने के दौरान महराश्ट्रों में बिल्डिंग कॉलाप से एक दर्जन से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है राइगड में हाल ही में बिल्डिंग कॉलाप से कई लोग फसे थे और साथ में मौत भी हुई थी यह अलम सेफ महराश्ट्रों का नहीं है बलकि उतरपरदेश से लेकर दिल्ली गुरगाओं तक जरजर एमारतों पर खत्रा मढ़ रहा है आज के शो में इसी पर बात करेंगे क्योंकि गाजियाबाद में 102 बिल्डिंग्स को रहने के लिए अंसेफ बताया गया है हलो और वेलकम टू प्रॉपर्टी मैटर्स आइम शिल्पी डुडेजा आज के शो में बात करेंगे कि कैसे अंसेफ बिल्डिंग्स में रहना आपके लिए खत्रे से खाली नहीं है और साथ ही आप क्या कर सकते हैं अगर आपकी बिल्डिंग पूरी तरीके से वीख हो चुगी है मुंबई में लगातार भारी बारिश से यहां कमजोर एमारतों की गिरने का खत्रा हर पल बना हुआ है साउथ मुंबई की फोर्ट उलाके में रेजिदेंशल बिल्डिंग का एक पोर्शन गिरने से कई लोगों की मौत हो गई यहाल सिर्फ मुंबई का नहीं है बलकि दिल्ली के द्वारका में बैलकनी गिरने से भारी नुकसान देखने को मिला गुड़गाओं में तो हालत यह है कि बारिश पढ़ने से अंडर कंस्ट्रक्शन मकान जुग गए और ऐसे मकान को तुरंट से सील कर दिया गया महाडा के रिपेर एंड रिकंस्ट्रक्शन बोर्ड की एक रिपोर्ट के हिसाब से 1971 से 2018 साल के बीच में मुंबई में 3528 बिल्डिंग्स कॉलाप्स कर चुकी है और इससे 900 लोगों की मौत हुई है रिपोर्ट के मुताबिक हर साल मुंबई में 20 से 25 इमारते गिर्दी है इसी रिपोर्ट के हिसाब से मुंबई में 100 साल से पुरानी इमारतों की संख्या तकरीवन 16,000 है इसमें खास बात यह है कि महाडा हर साल बारिश का मौसम शुरू होने से पहले इन इमारतों का सर्वे करवाता है और खतरनाक हो चुके इमारतों को खाली भी करवाया जाता है लेकिन बावजूद इसके मुंबई में जरजर इमारतों का गिरना जारी रहता है इस साल तकरीबन 3,000 से ज्यादा मकान यहाँ पर खाली करवाये गए हैं गाजयाबाद में मिनिसिपल कॉर्परेशन ने तो 102 इमारतों को रहने के लिए अनसेफ बता दिया है रिकॉर्ट के हिसाब से जोन में जरजर होती इमारतों का होट स्पॉट वालमी की कुझ है जहां 38 तूटी इमारतों में से 26 इमारते B ब्लॉक में है मोर नगर में 31 मकान, विजे नगर में 17, वसुंदरा जोन में 14 और कवी नगर में 24 से ज़्यादा बिल्डिंग्स अनसेफ हैं गाजयाबाद मिनिसिपल कॉर्परेशन ने ऐसे बिल्डिंग्स को नोटिस भेज कर इनके रिपेर करने का आदेश जारी किया है ऐसा नहीं होगा तो एड्मिन्स्ट्रेशन इन बिल्डिंग्स को खाली करवा देगा और इसके लिए तीन हफ़ते का टाइम दिया गया है जीडिये ने तुलसी निकेतन को बसाया है और यहाँ 2292 फ्लाट्स हैं जो कि कई सालों से क्रैक्ड और अनसेफ्ड है और जीडिये इसके री डिवलप्मेंट का प्लान भी बना रही है लेकिन देश भर में बिल्डिंग्स गिरने के मामले से सवाल उठता है कि आखरकार इन हाथ्सों के लिए जवाब दे ही किसकी होती है समय समय पर जो भी नगर निकम शेतर में हमारा ऐसी बिल्डिंग्स है जो की जरजर हो चुकी है चाहिए दिवार है बिल्डिंग है भवन है शडख है अगर हमें लगता है कि वो पब्लिक इंट्रस्ट में वो किसी को नुक्सान पहँचा सकती है या किसी के उपर गिर्द सकती है, तो नगर निकम शेतर में हम लोग उतरप्रदेश नगर निकम अदिनियम 1959 में धारा एक इन्सो एकत्ती से उसके माध्यम से हम जो उसका स्वामी है या जो वहां पे रहरा है उसको हम लोग नोटिस देते हैं कि इससे जानमाल को खत्रा हो सकत है, तो आप इसको मरमत करा सकते हैं या इसको ड्हके न इसले से इसको बना सकते हैं तो समय-sung पर हमारे बास瓜 नोटिस दालिक में इस प्रकर का मामल आता है बारिश या फिर वाटर सीपेज कितनी खतरनाक हो सकती है किसी भी बिल्डिंग के लिए दरसल ज्यादतर पुरानी इमारतों में बिल्डिंग में मैटेरियल और इंस्टोलेशन और लैक आफ प्रॉपर मेंटेनेंस की वज़े से ही दिक्कत आती है और यहीं वज़े है समय समय पर बिल्डिंग की मेंटेनेंस जरूरी हो जाती है continuous contact with the rain water leads to crack in the plaster making the wall damp due to innocent water seepage और अगर इसको नहीं रोका जाए तो आपके इंटीरियर तक यह पहुँच जाता है और इससे इमारत बेहत कमजोर हो सकती है अब आप यह सूच रहे होंगे कि आखर कार ऐसे में क्या किया जा स structural cracks including damage roof और wall tiles can be fixed मॉंसून के समय पर यह सबसे ज्यादा chip होते हैं इसके लावा घर में proper drainage system होना जरूरी है check out for the drainage gutter and the pipe for any blockage change the gutter pipes in case it is old क्योंकि wall में dampness due to moisture आता है अगर आपका अपना घर नहीं है तो यह काम आप टावर में मिलकर सबके साथ समय समय पर करवा सकते हैं अपने घर की maintenance आपके खुद के हाथ में है घर खरीदना जतना जरूरी है उससे ज्यादा जरूरी है उसकी maintenance भी चलिए इस वीडियो पर like share comment करना ना भूले मुझे टिटर पर इंस्टा पर और साथ ही facebook पर भी follow जरूर करे मैंने अपना handle नीचे दिया है thanks for watching property matters please subscribe to magic bricks on youtube and click the bell icon to get new videos